गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 18 December 2020 और 18 December से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में, और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टैटिक Gk के इंपॉर्टेंट फैक्ट भी दिए जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं आज के current affairs, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, हाल ही में जारी मानव विकास सूचकांक 2020 यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इसमें भारत रहा है एक सौ इकतीसवें स्थान पर। लास्ट ईयर एक सौ उनतीसवें स्थान पर था, दो पोजीशन नीचे गिरकर एक सौ इकतीसवें स्थान पर पहुंच गए हैं, पहुंच गए हैं भारत मानव विकास सूचकांक 2020। तो भारत इसमें रहा है एक सौ इकतीसवें स्थान पर, दो रैंकिंग नीचे गिर गए हैं भारत। तो याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट है, इंडेक्स वाला क्वेश्चन है। उसके अलावा इसमें पहले नंबर पे कौन रहा है? तो पहले नंबर पे रहा है नॉर्वे, दूसरे पे आयरलैंड और तीसरे पे स्विट्जरलैंड। और ये इंडेक्स किसने जारी किए हैं? तो ये इंडेक्स जारी किया है UNDP, United Nation Development Programme. तो ये इंडेक्स हर साल जारी करता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। 1990 से लगातार ये इंडेक्स जारी किया जा रहा है। उसके अलावा इसमें तीन मूल मानदंड है इस इंडेक्स में, इसके अकॉर्डिंग ही ये रैंक की जाती है। तीन मानदंड कौन से हैं मूल इसके? एक तो है शिक्षा, और एक है प्रति व्यक्ति आय, और एक है जीवन प्रत्याशा। तो तीन मानदंड के आधार पर ये रैंकिंग डिसाइड की जाती है, शिक्षा, प्रति व्यक्ति आय और जीवन प्रत्याशा। उसके अलावा बात करें ये इंडेक्स जारी किसने किया है? यूएनडीपी ने। तो यूएनडीपी वेरी इंपॉर्टेंट है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। 1965 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, और इसके प्रेसिडेंट है अचिम स्टेनर, अचिम स्टेनर, ये ध्यान रखना है। उसके अलावा जो एक सौ चौवालीस, तो अब अभी भारत की रैंकिंग रही थी एक सौ चौवालीस, जो हैप्पीनेस इंडेक्स आया था, ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स, विश्व प्रसन्नता, वैश्विक प्रसन्नता सूचकांक, उसमें एक सौ चौवालीस पे था भारत और पहले नंबर पे था फिनलैंड। उसके अलावा भी मानव पूंजी सूचकांक आया था, यानी ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स आया था, उसमें 116 पे था भारत। ये मानव विकास सूचकांक है और मानव पूंजी सूचकांक यानी ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स, उसमें 116 पे और सिंगापुर फर्स्ट पर था। उसके अलावा विश्व वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक, उसमें 105वें स्थान पर आता इंडिया और पहले नंबर पर आता हांगकांग।
तो इसमें ये भिन्न भिन्न देशों की रैंकिंग है। रसिया इसमें बावनवे स्थान पे है, उसके अलावा श्रीलंका बहत्तर पे, ब्राज़ील चौरासी पे, चाइना पिचासी पे। तो ये कुछ रैंकिंग है ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स की, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में A B U Asia Pacific Broadcasting Union के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है शशि शेखर। तो यही है शशि शेखर, प्रसार भारती के ये वर्तमान में सीईओ हैं और इन्हीं को ही एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का उपाध्यक्ष चुना गया है शशि शेखर। उसके अलावा जो प्रसार भारती हैं वो भारत की सबसे बड़ी सार्वजनिक प्रसारण एजेंसी है और उसके अलावा जो एशिया ब्रॉडकास्टिंग यूनियन है ये दुनिया की सबसे बड़ी सार्वजनिक प्रसारण संगठन में से एक है, Asia broad Pacific broadcasting union. अब इसके उपाध्यक्ष बने तो इसके बारे में बताते हैं। एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन इसकी स्थापना हुई थी 1964 में। इसके अध्यक्ष हैं इब्राहिम एरेन, ये अध्यक्ष हैं और उपाध्यक्ष बने शशि शेखर। उसके अलावा इसका हेडक्वार्टर है एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का कुआलालंपुर मलेशिया में। कहाँ पे? कुआलालंपुर मलेशिया में। और इसके उपाध्यक्ष हैं शशि शेखर, ध्यान रखना है। उसके अलावा भी उदय कोटक जो महिंद्रा बैंक है, कोटेक महिंद्रा बैंक है, उसके अभी सीईओ बने थे फिर से उदय कोटक। उसके अलावा उमर क्रेमलेव, अभी ये अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन इसके अध्यक्ष बने थे उमर क्रेमलेव। तो इनका नाम इंपॉर्टेंट है ए आई बी ए ए। तो ये अभी इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन इसके अध्यक्ष बने थे उमर क्रेमलेव, रूस से हैं। उसके अलावा ग्रेग बार्कले, ये कहाँ से हैं? न्यूजीलैंड से हैं। और अभी आईसीसी के नए चेयरमैन बने थे, पहले थे शशांक मनोहर, उनका स्थान लिया है ग्रेग बार्कले, न्यूजीलैंड से हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसके अलावा प्रसार भारती की स्थापना 1997 में हुई है, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। हाल ही में सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने के प्रस्ताव को मंजूरी किस राज्य सरकार ने दी है? तो ये मंजूरी दी है, तो ये मंजूरी दी है वर्तमान में असम ने। तो असम ने जितने भी जो असम के जितने भी जो सरकारी मदरसे हैं और जितने भी जो संस्कृत स्कूल हैं उनको बंद करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। तो जो असम के शिक्षा मंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा, उन्होंने बताया है कि जो ये सरकारी मदरसे हैं राज्य में उन पर हर साल 260 करोड़ रुपए खर्च होते हैं। तो अब धार्मिक शिक्षा पर सरकारी धन खर्च नहीं किया जा सकता, तो इसलिए अब जितने भी जो सरकारी मदरसे हैं और संस्कृत स्कूल हैं असम के, उनको बंद करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है असम ने। तो मैप में देखते हैं असम को।
ये रहा मैप में असम कैपिटल है दिसपुर, चीफ मिनिस्टर हैं सर्वानंद सोनोवाल और गवर्नर है यहाँ के जगदीश मुखी। असम में काती बिहू फेस्टिवल अभी मनाया गया था। उसके अलावा काजीरंगा नेशनल पार्क और Manas national park very important है असम से। उसके अलावा दो नेशनल पार्क बताते हैं, एक तो है Dehing Patkai wildlife sanctuary, Dehing Patkai wildlife sanctuary, इसको नेशनल पार्क में अपग्रेड किया जाएगा, जबकि एक है पोबा रिजर्व फॉरेस्ट, तो इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अपग्रेड किया जाएगा। तो वेरी इंपॉर्टेंट है दोनों न्यूज में, इस वजह से पूछ सकता है स्टेटिक जेके के रूप में कि ये दोनों नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है। असम भारत का सबसे ज़्यादा चाय उत्पादित राज्य है असम, और इस बार असम के गुवाहाटी में छो तीसरे नंबर के खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए थे, जिसमें महाराष्ट्र टॉप पे रहा था दो सौ छप्पन पदकों के साथ। और चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ पे होंगे? तो ये होंगे पंचकुला हरियाणा में। याद रखना है असम से अभी मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अचोनी योजना भी शुरू की थी असम गवर्नमेंट ने, तो याद रखना है असम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसके अलावा सत्रिया नृत्य, शास्त्रीय नृत्य याद रखना है असम का, वेरी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में किसने गोल्डन पिकॉक पर्यावरण प्रदर्शन पुरस्कार प्रबंधन पुरस्कार 2020 किसने जीता है? तो ये जीता है steel authority of India limited ने, तो सेल ने जीता है ये अवार्ड, वेरी इंपॉर्टेंट है question, golden peacock environment management award 2020, तो ये जीता है SAIL, steel authority of India limited, और लगातार दूसरे साल जीता है ये अवार्ड सेल ने, दूसरे साल जीता है लगातार सेल ने ये अवार्ड। उसके अलावा इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा इस्पात के क्षेत्र में ये अवार्ड दिया गया है, तो इस, इसको सेल को टिकाऊ और पर्यावरणीय रूप से जिम्मेदार स्टील बनाने के लिए ये अवार्ड जीता है सेल ने। अब सेल के बारे में बताते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। सेल फुल फॉर्म है इसकी इंडिया लिमिटेड। सेल की स्थापना 1954 में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसके चेयरमैन है अनिल कुमार चौधरी यानी अध्यक्ष। और अगली चेयरमैन यानी अगली अध्यक्ष अपॉइंट हो गई है सोमा मंडल, लेकिन वर्तमान में अनिल कुमार चौधरी हैं। इनका स्थान अब अगले जो अध्यक्ष बनेंगे सेल के वो बनेंगी सोमा मंडल, नाम याद रखना है। और ये इस्पात, किसी भी इस्पात कंपनी में पहली महिला अध्यक्ष होगी इसकी, steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष होगी सोमा मंडल, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी हाल ही में किसे सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है जेके माहेश्वरी यानी जितेंद्र कुमार माहेश्वरी, इन्हीं को अभी सिक्किम हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो यही है जेके माहेश्वरी।
उसके अलावा अभी कल बताया था जे एस मुरलीधर, इनको उड़ीसा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है, मोहम्मद रफीक का स्थान लेंगे। उसके अलावा हिमा कोहली, ये तेलंगाना की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है हिमा कोहली को। और राजेश बंदल बिंदल अभी जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में अपॉइंट हुए थे राजेश बिंदल। गीता मित्तल का इन्होंने स्थान लिया है, तो ये याद रखना है। अब ये सिक्किम के बने हैं, तो ये रहा मैप में सिक्किम, वेरी इंपॉर्टेंट है सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल है गंगटोक, चीफ मिनिस्टर है पी एस तमांग या पी एस गोलिये, ये भी कह देते हैं, तो दोनों नाम है P S Golay, P S Tamang. Governor है यहाँ के गंगा प्रसाद। उसके अलावा सिक्किम में कंचनजंगा नेशनल पार्क, और कंचनजंगा से याद रखना है कंचनजंगा भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ये आठ हजार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर इसकी लंबाई है। अगर भारत में स्थित सबसे ऊंची चोटी तो यही है, लेकिन ऐसे बोले भारत की सबसे ऊंची चोटी तो वो है के टू, लेकिन ये पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, इसलिए पूरी तरह से भारत का इस पर अधिकार नहीं है। तो के टू या गॉडविन ऑस्टिन, इसकी ऊंचाई है आठ हजार छह सौ ग्यारह मीटर। तो भारत की बोले तो आठ हजार छह सौ ग्यारह, और अगर भारत में स्थित पूछे तो कंचनजंगा सिक्किम में वेरी इंपॉर्टेंट है, कंचनजंगा नेशनल पार्क सिक्किम में। चोलामू झील भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है सिक्किम में, चोलामू झील, तो वेरी इंपॉर्टेंट है, सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है। उसके अलावा जेलेपला दर्रा और नाथुला दर्रा वेरी इंपॉर्टेंट है। दर्रा क्या होता है? पहाड़ों के बीच में एक संकीर्ण मार्ग होता है दर्रा। जैसे ये पहाड़ है, इसके बीच में जो संकीर्ण मार्ग होता है उसे बोलते हैं दर्रा। तो जेलेपला दर्रा, तो भारत से भूटान जाने का रास्ता है जेलेपला दर्रा। तो अगर भूटान जाना है तो, तो जेलेपला दर्रा पार करके जाना होगा। और नाथुला दर्रा भारत और चीन के बीच में नाथुला दर्रा, तो चीन के लिए नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा है भूटान के लिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है, दोनों पूछे जाते हैं एग्जाम में। हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक गॉडफादर लॉन्च की गई है? तो ये लिखी गई, लॉन्च की गई है अभिषेक कश्यप, इन्हीं की पुस्तक है गॉडफादर और ये अभी लॉन्च की गई है। उसके अलावा रिसेंटली अभी पोप फ्रांसिस, इनकी भी पुस्तक थी, वेरी इंपॉर्टेंट है पुस्तक let us dream, क्या पुस्तक थी इनकी? Let us dream the path to a better future, इनकी पुस्तक थी। उसके अलावा Meena Iyer, I am no I am not Messiah, ये सोनू सूद की जो ऑटोबायोग्राफी थी उसके लेखक है मीना अय्यर। उसके अलावा श्रीएम, इन्होंने भी पुस्तक लिखी है yoga also for the godless, तो ये याद रखना है कुछ। उसके अलावा गोल गुलजार, इसकी भी ऑटोबायोग्राफी है बॉस्कियाना। हाल ही में कौन सा देश 2030 के एशियाई खेलों की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा कतर। कतर की कैपिटल दोहा, यहीं पे होंगे ये 2030 के एशियाई खेल, वेरी इंपॉर्टेंट है 2030 के। और कौन से नंबर के होंगे 2030 के जो एशियन गेम होंगे वो वो होंगे 21वें नंबर के।
इक्कीसवें नंबर के होंगे दोहा में। उसके अलावा सारे बता देते हैं 2018 में 2018 में जो एशियन गेम हुए थे अट्ठारहवें नंबर के इंडोनेशिया में हुए थे, जकार्ता पोलम्बेक में। उसके अलावा 2022 के होंगे 19वें नंबर के एशियन गेम चीन के हांगझू में, चीन में होंगे। उसके अलावा 2026 ये कहाँ होंगे? जापान में होंगे 2026 के। और 2030 के कतर के कैपिटल दोहा में होंगे और 2034 के कहाँ पे होंगे? ये होंगे सऊदी अरब में। तो ये याद रखना है 2034 के सऊदी अरब में और 30 के कतर में और 26 के जापान में और 22 के चाइना में। उसके अलावा एक और क्वेश्चन बताते हैं, जो चाइना में जो 2008 में जो बीजिंग ओलंपिक हुआ था, इस बार विंटर ओलंपिक 2022 में चाइना में होगा, ये भी ध्यान रखना है। तो 2018 2008 में जो बीजिंग ओलंपिक हुआ था उसमें अभिनव बिंद्रा इसने गोल्ड मेडल जीता था, तो इनका नाम इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो ब्राजील में रियो डी जेनेरियो में 2016 में जो ओलंपिक हुआ था उसमें पीवी सिंधु ने रजत पदक और साक्षी मलिक ने कांस्य पदक जीता था, तो याद रखना है। तो इस बार के 2022 के विंटर ओलंपिक होंगे कहाँ पे? बीजिंग में और चीन की कैपिटल बीजिंग में। उसके अलावा जापान के टोक्यो में समर ओलंपिक हो गए 2021 के, पहले 20 में होने थे लेकिन कोरोना वायरस की वजह से 21 में होंगे ये, तो याद रखना है। उसके अलावा जो फीफा वर्ल्ड कप 2022 होगा उसकी मेजबानी 2022 में कौन करेगा? कतर की कैपिटल दोहा में, तो इसे लिंक करके ये याद रखना है। और फीफा रैंकिंग अभी लेटेस्ट रैंकिंग जारी हुई थी, उसमें 104वें स्थान पे था भारत और पहले स्थान पे कौन था? पहले पे था उसमें बेल्जियम, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने दुबई में ITF international tennis federation ITF double खिताब जीत लिया है? तो ये जीत लिया है अंकिता रैना। इन्होंने अपनी जॉर्जियाई साथी खिलाड़ी है एकातेरिन गार्गो डेज, इनके साथ जीता है। तो यह है अंकिता रैना, अंकिता रैना और इनकी जॉर्जियाई साथी खिलाड़ी है एकातेरिन गार्गो डेज, इनके साथ जीता है 2020 अल हबतूर टेनिस चैलेंज खिताब। कहाँ पे आयोजित है? दुबई में। अल हबतूर टेनिस चैलेंज ये जीत लिया है अंकिता रैना। उसके अलावा जो ऑप्शन में दिया हुआ है वेरी इंपॉर्टेंट है ये मनिका बत्रा, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 जीता है मनिका बत्रा, टेबल टेनिस की है प्लेयर है और कहाँ की है? दिल्ली की है मनिका बत्रा। तो याद रखना है टेबल टेनिस की प्लेयर है, पांच खिलाड़ियों को मिला है, एक विनेश फोगाट हरियाणा की है, रानी रामपाल यह ये भी हॉकी की है और ये हरियाणा की है। उसके अलावा रोहित शर्मा चौथे क्रिकेटर हैं। उसके अलावा मनिका बत्रा और एक एम थंगावेल यानी मरियप्पन थंगावेल तमिलनाडु के पैरा एथलीट है, ये याद रखना है। उसके अलावा और कुछ क्वेश्चन बताते हैं। अभी जो साढ़े सात करोड़ रुपए इसमें, सॉरी साढ़े सात लाख रुपए इसमें दिए जाते थे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड में, उसे बढ़ाकर कितने कर दिया है? पच्चीस लाख रुपए कर दिया गया है साढ़े सात लाख से। उसके अलावा अर्जुन अवार्ड में पाँच लाख से बढ़ाकर पाँच लाख से पंद्रह लाख किए हैं अर्जुन अवार्ड में।
तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अम्मा मिनी अम्मा मिनी क्लिनिक योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो ये शुरू की है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने ये योजना शुरू की है, अम्मा मिनी क्लिनिक योजना। तो इस योजना में क्या होगा? तो इस योजना में गरीबी इलाकों में खोले जाएँगे ये अम्मा मिनी क्लिनिक। तो इस योजना के उद्देश्य जन स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे को मजबूत करना है। तो ऐसे इलाकों, ऐसे गरीब इलाकों में खोले जाएँगे जहाँ प्राथमिक केंद्र नहीं है, वहाँ पे खोले जाएँगे ये 2000 अम्मा मिनी क्लिनिक खोले जाएँगे। जैसे मोहल्ला क्लिनिक है आम आदमी पार्टी के दिल्ली में, उसी तरह से है ये। उसके अलावा भी तमिलनाडु में ओला ने विश्व का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना खोला था ओला ने, ये याद रखना है तमिलनाडु में। इसके अलावा स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना, यह भी तमिलनाडु की है। उसके अलावा तीन रैंकिंग बताते हैं, एक C M F R I central marine fish research institute, इसके 2019 में मछली उत्पादन के मामले में तमिलनाडु टॉप पे रहा था। उसके अलावा बाजार कर्ज, आरबीआई के बाजार कर्ज के मामले में तमिलनाडु टॉप पे था और मुद्रा योजना के तहत ऋण देने के मामले में भी तमिलनाडु टॉप पे था। उसके अलावा अभी राष्ट्रीय जल पुरस्कार कैटेगरी, स्पेशल कैटेगरी में मिजोरम टॉप पे है और best category, best state category में ये तमिलनाडु टॉप पे है, तो याद रखना है। उसके अलावा तमिलनाडु कैपिटल है चेन्नई, चीफ मिनिस्टर है एडापड्डी के पलानीस्वामी, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। उसके अलावा भरतनाट्यम वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ का शास्त्रीय नृत्य। मेटूर बाँध है कावेरी नदी पे तमिलनाडु में, इंदिरा गांधी नेशनल पार्क और Mudumalai national park very important है दोनों। और ये कांगेर घाटी, ये नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ का है। पुलिकट झील कहाँ पे है? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में कलपक्कम और कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट दोनों इंपॉर्टेंट हैं। और ये भरतनाट्यम यहाँ का ये शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इसके अलावा जलीकट्टू फेस्टिवल ये याद रखना है और पोंगल दोनों याद रखना है तमिलनाडु से। जलीकट्टू फेस्टिवल और पोंगल दोनों तमिलनाडु के हैं। और मीनाक्षी मंदिर भी है तमिलनाडु में। हाल ही में कमला देवी चट्टोपाध्याय बुक प्राइज 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये क्या है? उपयुक्त दोनों, अमित आहूजा और जयराम रमेश। यही है अमित आहूजा और यह है जयराम रमेश, ये राज्यसभा के सांसद हैं जयराम रमेश, और दोनों को भी कमला देवी चट्टोपाध्याय अवार्ड 2020 दिया गया है। अब संविधान का आज भाग तीन पढ़ेंगे। तो पहला पार्ट हो गया था परसों, कल हो गया था दूसरा और तीसरा पार्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो इसमें बताते हैं मूल संविधान। तो मूल संविधान जो लागू हुआ था उसमें कुल तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद, कुल 22 भाग और 8 अनुसूची है। और जो वर्तमान में इसमें 12 अनुसूची हो गई है, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची, 12 अनुसूची है वर्तमान में। तो ये याद रखना है 22 भाग और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद। उसके अलावा बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, उसे बोला जाता है मिनी संविधान। और जो उद्देशिका है, उद्देशिका में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की एकता ये जोड़े गए थे।
उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत, ये याद रखना है। और इसी के तहत मौलिक कर्तव्य भी जोड़े गए हैं। बयासी, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम में सरदार स्वर्ण सिंह समिति के की अनुशंसा पर। उसके अलावा उद्देशिका यानी प्रस्तावना, इसको संविधान की आत्मा किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ये याद रखना है। उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा था। उसके अलावा भीमराव अंबेडकर ने संविधान का आत्मा किसको कहा था? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, यानी आर्टिकल 32 को। यह संविधान की आत्मा कहा था भीमराव अंबेडकर ने। ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। प्रस्तावना या उद्देशिका को किसने कहा है? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और आर्टिकल बत्तीस यानी संवैधानिक उपचारों के अधिकार, इसको संविधान की आत्मा किसने कहा है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। तो याद रखना है। तो मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं थे, ध्यान रखना है। मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में, ध्यान रखना है। मौलिक कर्तव्य मूल संविधान में नहीं थे, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर जोड़े गए हैं। और किस देश से लिए गए मौलिक कर्तव्य? तो मौलिक कर्तव्य लिए गए रसिया से, रूस से। और मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए? तो ये लिए गए अमेरिका से। तो ये था आज का वीडियो। उसके अलावा लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर था, हाल ही में आरबीआई किस शहर में स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करेगा? तो ऑप्शन बी करेक्ट था, जयपुर। आज का क्वेश्चन है आपके लिए। हाल ही में सूर्यभूषण इंटरनेशनल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपने कल वाला वीडियो देखा होगा तो इसका आंसर आपको पता होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर इसका आंसर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि सारे वीडियो आप तक पहुंच सके Daily_Current_Affairs के। तो इस वीडियो से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें किसी भी व्हाट्सअप और स्टडी रिलेटेड व्हाट्सअप ग्रुप में। तो thanks for watching this video, this channel always with you. Thanks all friends.